ठीक है टीचर्स डांटते होते हैं, ठीक है सर ने मुझे डांटा, तो इसमें इतना दुखी होने की क्या बात है? क्यों मैं हर चीज़ को अपने दिल पे लिए जा रही हूँ? क्यों हानिया की बातें मुझे इतना दुख देती हैं? क्यों मुझे सोच सोच के दुख होता है? क्यों मेरे दिल से उनका वो रवैया नहीं निकलता? अल्लाह जी मुझे सब्र दे ना प्लीज़। वो नमाज के बाद बैठ के हमेशा की तरह अल्लाह जी से बातें कर रही थी, उनको अपनी बातें बता रही थी, उनको शिकायतें लगा रही थी। वो वहीं पे घुटनों के बल बैठी थी कि अचानक उसे याद आया, उफ अल्लाह जी मैं तो भूल ही गई, मानो बीमार है, उसने सुबह से कुछ नहीं खाया। मानो मेरा बच्चा। वो भागते हुए मानो के पास गई और उसको अपनी गोद में लिया। वो भी शायद उसी का इंतज़ार कर रही थी। उसके आते ही उठ के खड़ी हो गई और मियाऊं मियाऊं करने लगी। मानो सॉरी, मैं तुम्हें टाइम ही नहीं दे पाती ना, मुझसे खफा हो ना मानो, मुझे तो पता ही नहीं है मैं आजकल क्या सोचती हूँ और क्यों सोचती हूँ। वो मानो के माथे पे हाथ फेरते हुए उससे बातें करती रही और वो उसकी गोद में आंखें बंद किए सुनती रही। वो रात को सोने से पहले अपनी मानो पे दुरूद शरीफ पढ़ के फूंक के सोया करती थी। अल्लाह पाक मेरी मानो आपके हवाले, उसका बहुत ख्याल रखिएगा रात में। ये उसकी रोज़ की दुआ होती थी जो रोज़ वो किया करती थी। आप ही बोले ना, बहन को चुप बैठा देख के वो फिर से बोला, क्या बोलूँ मैं वजी? भाई के सवाल पे वो सोचों से बाहर निकली, जैसे वो सोच रही हो कितने सालों से अब उसने इस बारे में सोचना छोड़ दिया था। कितने अरसे से उसने नहीं सोचा था कि वो भी एक लड़की है, बाकी लड़कियों की तरह उसके भी कुछ अरमान है, उसकी भी कुछ ख्वाहिशें हैं। आप ही, आपका दिल नहीं चाहता आपकी शादी हो, आपका अपना भी एक घर हो, एक ज़िंदगी हो। मेरे दिल के चाहने से क्या होता है वजी? उसने बहन की लरज़ती आवाज़ सुनी, जिसने एक ख्वाहिश अपने अंदर ऐसे दबा दी थी कि अब उसको उस ख्वाहिश की अब ख्वाहिश ही नहीं रही थी। आप ही, क्या सैयद ज़ादी होने का ये मतलब है कि आप सारी ज़िंदगी घर पे बैठी रहे, अपने अरमानों को अपने सीने में दफन कर लें? आप ही, नबी पाक ने तो कहा था आपके बच्चे जवान हो जाए तो उनकी शादियां करवा दी जाए, तो फिर? आप ही, क्या ये मकाम हमारी आजमाइश है? मैं जब भी आपको और ज़ैनब को देखता हूँ तो बहुत दुख होता है मुझे। शादी की एक उम्र होती है आप ही, एक वक्त होता है हर चीज़ हर बात एक वक्त पे ही अच्छी लगती है। आपके लिए कितने अच्छे घरों के रिश्ते आए हैं, लेकिन अब्बू ने यह कहकर इनकार कर दिया कि वो सैयद नहीं है। ऐसे नहीं बोलते बच्ची, हम तो दुनिया के वो खुशनसीब लोग हैं जो नबी पाक के ख़ानदान से हैं। हमारा मकाम हर चीज़ से अफजल है। हमारी ये खुशनसीबी कम है कि हम अहले बैत से हैं, हम नबी पाक की औलाद से हैं। तो क्या हुआ हमारी शादियां ना हो? तो क्या हुआ हमारी ख्वाहिशें हमारे दिल के अंदर दफन हो जाए? तो क्या हुआ हम दूसरी लड़कियों की तरह नहीं सोच सकते, दूसरी लड़कियों की तरह ख्वाब नहीं देख सकते, दूसरी लड़कियों की तरह हमें किसी सैयद ज़ादे के अलावा मोहब्बत नहीं हो सकती?
हमें बस ये पता है कि हमारी निस्बत अहले बैत से है और हमें बस लाज रखनी है उस मकाम की। वो आंखों में एक दर्द दिए बस बोलती रही। वो अपनी बहन का दुख समझ सकता था। उसने सोच दिया था सुबह होते ही वो मौलवी साहब के पास जाएगा, उनसे पूछेगा कि क्या इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है अगर सैयद घर का रिश्ता ना आए तो लड़की सारी ज़िंदगी घर पे बैठी रहे? क्या नबी पाक ने ऐसा कहा है? क्या कुरान ऐसा कहता है? किधर लिखा है आप अपनी बहन बेटी को घर में बिठा दो सिर्फ इस वजह से कि उसका रिश्ता सैयद घर से नहीं आया? मौलवी साहब, मैं पूरी रात नहीं सो सका। मैं बहुत अरसा पहले आपके साथ ये बात करना चाहता था मगर मुझ में हिम्मत नहीं थी। मौलवी साहब, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। वो फजर की अजान से पहले मस्जिद आया था ताकि वो बगैर किसी की मौजूदगी में मौलवी साहब से आराम से बात कर सके। बोलो ना वजदान, यकीनन तुम कल वाले मसले पे ही बात करना चाहते होगे। मौलवी साहब उसकी बात को समझ गए थे। वो मिंबर के पास आराम से टेक लगाए हुए पीछे हुए और बोले, मौलवी साहब, मैं बात घुमा फिरा के नहीं करना चाहता, मैं आपसे डायरेक्ट बात करूंगा। मौलवी साहब, मैं सैयद ज़ादा हूँ, मैं अहले बैत से हूँ। क्या सैयद की शादी सैयदों में ही हो सकती है, बाहर नहीं हो सकती? देखो वजी, सैयद ज़ात की दूसरी कौमों के साथ कोई बराबरी नहीं है। सैयद जो है वो हमारे नबी करीम की औलाद से है। वो नबी जिनको खुदा ने अपना महबूब बनाकर भेजा है, वो नबी जिसके लिए पूरी दुनिया बनी है, वो नबी जिसका नाम खुदा के नाम के बाद दिया जाता है, जिसको खुदा ने अपना महबूब कहा है, उसकी निस्बत से सैयद एक अफजल ज़ात है। उनकी निस्बत से सैयद ज़ात का किसी से कोई मुकाबला नहीं है, किसी से कोई बराबरी नहीं। नबी पाक ने फरमाया था, लोगों की नस्ल बेटों से आगे बढ़ती है, जबकि मेरी नस्ल मेरी बेटी फातिमा से आगे बढ़ेगी। तुम खुद सोचो बची, उस कमली वाले की ज़ात के साथ किसी का कोई मुकाबला है, किसी की कोई बराबरी है? और रिश्ता तो हमेशा बराबरी में होता है ना। अगर रिश्ता बराबरी में ना हो वो किधर कामयाब है? मौलवी साहब, मैं बात मुकाबले की नहीं कर रहा, मैं बस ये कह रहा हूँ कि क्या सैयद की शादी सैयदों के अलावा किसी से नहीं हो सकती? वो आज अपनी और ज़रमीना की बात नहीं कर रहा था, आज वो अपनी बहनों के लिए बात कर रहा था, वो बहनें जो एक सैयद घराने के रिश्ते का इंतज़ार कर रही थी। देखो वजी, बहुत सारे उलमाए दीन बहुत कुछ लिखते हैं। अब यहाँ पे तुम बात सैयद लड़की या लड़के की नहीं कर रहे, यहाँ पे बात तुम सैयद की कर रहे हो। अब मैं तुम्हें दोनों का अलग अलग समझाता हूँ। मैं तुम्हें पहले लड़के का बताता हूँ। अगर एक लड़का सैयद है और वो सैयदों से बाहर शादी करना चाहता है तो वो जायज़ है, वो कर सकता है। उसकी मिसाल हम अहले बैत से ही अगर लें तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ही बात करें तो इमाम हसन ने दो शादियाँ की थी और इमाम हुसैन ने तीन। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की एक बीवी हज़रत उम्मे फ़रवा अलैहिस्सलाम थी और दूसरी जोधा, जिसने इमाम को जहर दिया था।
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तीन ज़ौजा मोहतरमा थी, उम्म रुबाब अलैहिस्सलाम, उम्म लैला अलैहिस्सलाम और शेर बानो अलैहिस्सलाम। इमाम हसन और इमाम हुसैन अहले अहले बैत हैं और उनकी बीवियाँ सारी बीवियाँ सैयद घर से नहीं थी। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि एक सैयद घराने का लड़का बाहर से शादी कर सकता है। और अगर हम एक सैयदा लड़की की बात करें तो अहले बैत से किसी लड़की की शादी सैयदों से बाहर नहीं हुई। अब वो अहले बैत थी तो वो तो एक अलग दर्जा रखती थी, तो उनकी शादी कैसे बाहर किसी से हो सकती है? अब अगर हम एक सैयद लड़की की बात करें तो बहुत से उलमा दीन उस पर बहुत कुछ लिखते हैं। अब बहुत से उलमा कहते हैं कि एक सैयद लड़की माँ का दर्जा रखती है सैयदों से बाहर, मगर कुरान में माँ सिर्फ नबी की बीवियों को कहा गया है, जो नबी की बीवी होगी वो उम्मत की माँ होगी। वजदान, मेरी बात समझ रहे हो ना? उन्होंने सोचों में गुम वजदान की तरफ देखा और कहा, जी जी मौलवी साहब, मैं समझ रहा हूँ, आप बोले। अब चूँकि एक सैयद लड़की का दर्जा अफजल होगा तो अगर उसकी सैयदों से बाहर शादी हो जाती है तो उसके शोहर पे उसका एहतराम फ़र्ज़ है, जो आजकल लोग इस चीज़ को नहीं समझते हैं। तो हम एक सैयद लड़की की शादी बाहर नहीं कर सकते। मौलवी साहब, अगर लड़का अच्छा हो, अच्छा ख़ानदान हो, हमें पता हो कि ये सैयद ज़ात की इज्जत करेगा, तो भी हम एक सैयद घराने की लड़की की शादी बाहर नहीं कर सकते। मौलवी साहब, ये कहाँ का इंसाफ है कि एक लड़की अपने घर पे अपने सर के बाल सफ़ेद कर ले सिर्फ इस इंतज़ार में कि सैयद लड़के का रिश्ता आएगा, और उसके बाल सफ़ेद होने पे भी कोई रिश्ता ना आए तो फिर वो अपने अरमान अपनी कब्र में ही लेके जाए। आपको आका अलैहिस्सलाम का आखिरी खुतबा तो याद होगा ना, जिस पे उन्होंने वाज़ेह कहा है कि किसी अरबी को किसी अजमी पे कोई बरतरी हासिल नहीं सवाए तकवा के। तो मौलवी साहब, क्या एक सैयदज़ादी की शादी उससे नहीं हो सकती जो खुदा और उसके रसूल का मानने वाला हो, परहेजगार हो, सैयदज़ादी का एहतराम करने वाला हो? बेटा वजदान, मैं फिर से वही बात करूँगा, एक सैयद घराने की लड़की दूसरी लड़कियों से अफजल होती है और उसके अफजल होने की बस एक ही दलील है, वो मेरे रसूल के ख़ानदान की है। रही बात शादी की तो बहुत से उलमा दीन ये भी लिखते हैं कि अगर लड़की की उम्र निकली जा रही है और कोई सैयद घर का रिश्ता नहीं आ रहा तो वो अपने बाप की रजामंदी से बाहर शादी कर सकती है, अगर उसका बाप रजामंद है तो। अब वल्लाह आलम इस बात में कितनी हकीकत है। वजदान को बहुत सारी बातें समझ आ गई थी और बहुत सारी बातों में वो उलझ कर रह गया था, जिसको उसने खुद पढ़ना था, खुद सोचना था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मौलवी साहब, आपने मुझे अपना इतना कीमती वक्त दिया। उसने मौलवी साहब की तरफ देखा और उनका शुक्रिया अदा करके वुज़ू बनाने के लिए उठने लगा। उसने सोच दिया था अब वो इस मसले पे खुद तहकीक करेगा। फ़िज़ा, आओ ना थोड़ी देर लाइब्रेरी में जाते हैं, अभी तो क्लास को बहुत टाइम है। सरी, पता नहीं क्या शौक है तुम्हें लाइब्रेरी का, पता नहीं कैसे पढ़ लेती हो तुम ये इतने मोटे मोटे नावल और किताबें।
आपने कभी पढ़े हो तो आपको पता हो ना, मुझे कोई ज़रूरत भी नहीं ओवर एक्टिंग पढ़ने की। वो दोनों एक दूसरे के हाथ में हाथ लिए चल रही थी। फिज़ा को फूल बहुत पसंद थे। वो हर फूल को बहुत गौर से देखती थी, जैसे उनकी खुशबू अपने अंदर उतारी हो। खबरदार जो मेरे novels को कुछ कहा तुमने, जरी ने फिज़ा के कंधे पे आराम से मारा और मुंह बना के कहने लगी। वो उसकी जुल्फ़ों के होश में बेहोश हो गई। हो गया। अब बताओ वो कैसे उसके जुल्फ़ों की आगोश में बेहोश हुआ? मतलब उसकी जुल्फ़ों में इस कदर बदबू आ रही थी कि वो बेहोश ही हो गया। अब बंदा novel ना पढ़े बल्कि ओवर एक्टिंग पढ़े। फिज़ा ने उसके एक novel पे तबसरा करते हुए कहा। तुमने पढ़ा है जन्नत के पत्ते, पीरे कामिल, नमल, इश्क का शीन? जरी उसको एक एक novel गिन गिन के बताने लगी। बहन, novel कोई नॉर्मल लोग तो पढ़ते नहीं है कि आप जैसे अब नॉर्मल लोग ही पढ़ते हैं। आपने जाना है लाइब्रेरी तो जाए, मैं नहीं जा रही। फिज़ा ने एक खूबसूरत सफ़ेद गुलाब को ज़मीन पर बैठ के छूते हुए कहा, मर जाओ तुम फिज़ा, मैं अब अकेली जाऊँ लाइब्रेरी। नहीं बेटा, सब्र, मैं पूरी यूनिवर्सिटी को बोलती हूँ आपके साथ जाए। उसी ने उसी तरह फूलों को छूते हुए कहा, जरी नहीं, अंदर तुम्हारे वो बैठे हुए जो तुम्हें अंदर जाते डर लग रहा है, मैं अभी फूलों को देखूंगी। दफ़ा हो जाओ तुम फिज़ा, बताओ किधर दफ़ा हो जाऊँ? उसने मुस्कुराहट को छुपाते हुए पूछा। जहन्नुम में दफ़ा हो जाओ और उन फूलों को भी अपने साथ लेके जाना। फिज़ा को गुस्से से कहते हुए वो लाइब्रेरी की तरफ चली गई और फिज़ा उसको जाता देखकर मुस्कुराने लगी। Sir, may I come in? Hania Wajdan के ऑफिस में आई जो अपनी कुर्सी पे बैठा कंप्यूटर पे कुछ काम कर रहा था। यस, उसने कंप्यूटर से नज़र हटाते हुए उसको देखा और फिर काम करने लग गया। हानिया को लगा उसकी सारी तैयारी धरी की धरी रह गई। वो जो इतना तैयार होके आई थी उसको एक नज़र भी नहीं देखा उसने। जी मिस हानिया, आपको कोई काम था? वो वैसे ही कंप्यूटर पे नज़रें जमाए बैठा था, उसको खड़ा देख के उसने खुद ही पूछा। सर, वो एक्चुअली मुझे ये कहना था कि वो मुसलसल एक हाथ को दूसरे हाथ में दबाने लगी थी जैसे उसको कहने में मुश्किल हो रही हो। जी कहिए, मैं सुन रहा हूँ। अब की बार उसने कंप्यूटर से नज़रें हटाई और उसकी तरफ देखने लगा जो ब्लैक जीन्स के ऊपर सुर्ख शॉर्ट फ्रॉक पहने बाल खोले खड़ी थी। सर, मुझे आपका पर्सनल नंबर मिल सकता है? उसने उसकी तरफ देखते हुए मुकम्मल एतमाद से पूछा। उसको लगा वो उसकी खूबसूरती से आखिर मुतासिर हो ही गया है। क्यों चाहिए आपको मेरा नंबर? उसने कुर्सी के साथ टेक लगाते हुए उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा। उसको हानिया की इस बात से बिल्कुल भी हैरत नहीं हुई थी। उसका नंबर लेना तो हर लड़की की ख्वाहिश थी। अक्सर लड़कियां हानिया की तरह उससे खुद नंबर मांगती थी। हानिया को लगा वो अब कुछ बोल नहीं सकेगी। उसका इस तरह से बात करना उसको बिल्कुल इस लहजे की तवक्को नहीं थी। वो एक खूबसूरत और पुरएतमाद लड़की थी जिसका नंबर हर लड़का मांगता था और आज वो मांग रही है तो वजदान को तो खुश होके दे देना चाहिए, मगर उसका इस तरह सीरियस होके पूछना। सर वो स्टडीज से रिलेटेड आपसे टॉपिक्स वगैरह डिस्कस करने थे, तभी कह रही थी अगर आपका नंबर मिल जाता तो। अब की बार वो उसकी आंखों में आंखें डाल के नहीं कह रही थी बल्कि नजरें झुकाए शर्मिंदगी से बोले जा रही थी। उसको समझ ही नहीं आ रहा था वो क्या कहे। उसने तो सोचा ही नहीं था उसके मांगने पे उसके जवाब क्यों में भी हो सकता है। उस वक्त जो भी उसके मुंह में आया उसने कह दिया। हानिया, आपको जो भी डिस्कस करना है आप क्लास में किया करें। मैंने क्लास में किसी को स्टडीज से रिलेटेड बात करने से मना नहीं किया। अगर आपको क्लास में नहीं पूछना तो मुझसे ऑफिस में पूछ दिया करें। बट सॉरी, मैं अपना पर्सनल नंबर नहीं देता किसी को। आई होप आप मेरी बात को समझेंगी। वो उसी तरह कुर्सी के साथ टेक लगाए बैठा उसको कहता चला गया और वो साकित से उसको देखती रही। आपको और कोई काम है मिस हानिया? उसने अब कंप्यूटर को देखते हुए जैसे कहना चाहता हो, अब आप यहाँ से तशरीफ ले जा सकती हैं। नो सर। उसकी आंखों में एकदम से नमी उतर आई जो वजदान ने नहीं देखी थी। उसको लगा जैसे उसने सब कुछ गलत सुना, वो कैसे उसको इनकार कर सकता है, कैसे उसको ठुकरा सकता है। ठीक है मिस्टर वजदान, नंबर तो मैं आपका कहीं से भी ले लूंगी और अपनी इस बेइज्जती को भी याद रखूंगी। कुछ वक्त पहले तक मेरी ख्वाहिश थे, अब तुम जिद हो। वो आंखों में आंसू लिए उस शख्स को देखते हुए दिल में कहने लगी जो मुसलसल कंप्यूटर पे लगा काम कर रहा था। वो आज पहली दफ़ा फ़िज़ा के बगैर कहीं गई थी। लाइब्रेरी में अंदर जाते ही उसको एक अजीब सा सुकून मिला था। उसको वैसे भी खामोशी बहुत पसंद थी। खामोशी में बैठ के पढ़ना उसे हमेशा से अच्छा लगता था और एक किताबों की आशिक के लिए उससे ज़्यादा पुरसरूर और कौन सी जगह होगी जहां हर किस्म की किताब इतने सुकून वाले माहौल में मुयस्सर हो। वो मगन सी इधर उधर घूमती रही, हर किताब को देखती रही। उसने ज़िंदगी में पहली दफ़ा इतनी किताबें देखी थी। वो आज पहली दफ़ा लाइब्रेरी आई थी। काश मैं पहले आ जाती यहाँ, उसने अलमारियों के शीशों पे हाथ फेरते हुए दिल में कहा। उसने शीशा खोला और एक किताब निकाली जिसपे आशिक रसूल अवैस करनी लिखा था। उसको हमेशा से शौक था कि वो अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैहि इस्लाम को पढ़े। आका जान अलैहिस्सलाम के आशिकों में बड़े मकाम पे फाइज उस शख्स को पढ़े जिसने बगैर देखे आका जान से इस कदर मोहब्बत की कि उनका चर्चा आका जान के सामने भी होने लगा और आज भी महबूब के आशिकों में उनका नाम सुनहरी हरूफ में लिखा जाता है। वो बहुत शौक से किताब लिए कुर्सी पे आई और किताब मेज़ पे रख के बैठ गई। उसको याद था उसने घर से निकलने से पहले वुज़ू बनाया था। वो कभी भी आका जान को बगैर वुज़ू किए नहीं पढ़ती थी तो उनके आशिक को कैसे पढ़ती। उसने किताब खोली और प्यार से उस पर हाथ फेरने लगी।
राह इश्क के शनावर। उसने जैसे ही पहला लफ्ज़ पढ़ा उसका दिल कांपने लगा। वो नबी के आशिकों में कहाँ किस जगह खड़ी है? क्या उसका नाम भी खुदा के हजूर आका जान के आशिकों में लिखा जाएगा? क्या वो भी आका जान से अवैस करनी रहमतुल्लाह जैसी ही मोहब्बत करती है? वो आका जान पे दरूद पढ़ने के अलावा और करती ही क्या है? उसके दिल में एक दुख की चिंगारी उठी। अल्लाह रहमतुल्लिल आलमीन ने तो कहा है, मेरे महबूब से हर चीज़ से बढ़ के मोहब्बत करो तो क्या वो इतनी मोहब्बत करती है? हर चीज़ से बढ़ के? इश्क दम जिब्राइल, इश्क दिल मुस्तफ़ा, इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम, इश्क की मस्ती से है पेकर गुल तनाब का। इश्क है सबाए खाम, इश्क है कासुल कराम, इश्क फ़काए हरम, इश्क अमीर janoon, इश्क है इब्ने सबील, उसके हज़ारों मकाम। वो जैसे जैसे पढ़ती गई उसकी आंखों में इश्क रवा होने लगा। वो रो रही थी किसी लड़के की मोहब्बत में नहीं, दो जहानों के सरदार की मोहब्बत में। अगर किसी आशिक की नज़र से देखे तो सारा आलम जहान हुस्न इश्क की सूरत में नज़र आता है। कायनात के सारे रंग हुस्न आशिक से इबारत है और उस आलम आब गुल की सारी दास्तानें हुस्न इश्क ही के गिर्द घूमती हैं। सुने, वो सामने पड़ी मेज़ पे सर रखे आंखों में आंसू लिए उस ज़ात अक़दस को सोच रही थी कि एक नस्वानी आवाज़ उसके कानों से टकराई। उस आवाज़ में कुछ अजीब सा सहर था। वो एकदम ऊपर हुई और अपने सामने खड़ी लड़की को देखने लगी जो सर से पाँव तक सरापाए नूर थी। उसने काला अबाया लिया हुआ था और काले ही रंग का सकाफ लिया था, जैसे मदरसों में पढ़ने वाली अमूमन लड़कियां लिया करती हैं। हाथों पे काले ही रंग के दस्ताने पहन रखे थे। आंखों में एक अजीब सी कशिश थी, जैसे उसकी आंखों से नूर बाहर आ रहा हो। उसने उसको एक नज़र देखा और बस देखती रह गई। मैं यहाँ पे बैठ जाऊँ? उसने इस कदर नरम लहजे में उससे पूछा। वो हैरान हुई, कोई ऐसा भी मीठा बोल सकता है? उसका दिल चाह रहा था वो लड़की यूं ही खड़ी रही और वो बस उसको देखती रही। जी बैठे ना, मुस्कुराते हुए उसने उस लड़की को बैठने का कहा। अवैस करनी को पढ़ रही है आप? उसी मोहब्बत वाले अंदाज में उसने उससे पूछा और सामने पड़ी किताब को मोहब्बत से देखने लगी। जी मुझे मोहब्बत है हर आशिक़ रसूल से, नज़रें झुकाए उसने उस लड़की को कहा। फिर तो मुझे भी आपसे मोहब्बत करनी चाहिए। उस लड़की ने उसकी तरफ बहुत गौर से देखते हुए आंखों में वही चमक लिए कहा जो ज़रमीना के दिल पे लग रही थी। जी मैं समझी नहीं आपकी बात। ज़रमीना को उसकी इस बात से हैरत हुई। उसने उसकी तरफ देखते हुए फिर पूछा, आपको मुझसे मोहब्बत? आपने कहा ना आपको हर आशिक़ रसूल से मोहब्बत है, तो इसी तरह मुझे भी हर आशिक़ रसूल से मोहब्बत है। वो लड़की उसको देखते हुए बोलती रही। नहीं, मैं इस काबिल नहीं कि मैं आका जान के आशिकों का नाम भी बगैर वज़ू के ले सकूं। मैं आका जान से किधर ऐसी मोहब्बत कर सकती हूँ जैसी सब करते हैं। बहुत गुनाहगार हूँ मैं।
वो लरसती आवाज़ के साथ बोलती गई। उसको लगा वो किसी वली की दरगाह में बैठी है। उसकी आंखों से आंसू गिरते, उसके हाथों से टकरा के वहीं जज्ब हो जाते और वो एक सुरूर में बोलती गई। वो लड़की उसको देखे जा रही थी बगैर पलके झपकाए। वो उसको सुनती रही जब तक वो खामोश नहीं हुई। क्या नाम है आपका? वो अब होशों की दुनिया में आई। उसने एक नज़र उस लड़की को देखा। जरमीना खान सवाती। धीमे से बोली, जरमीना खान सवाती नाम है मेरा। माशाअल्लाह, बहुत प्यारा नाम है आपका जरमीना। मेरा नाम आयशा है। उस लड़की ने मुस्कुराते हुए जरमीना को देखा जो मुस्तकिल उसको देखे जा रही थी। आयशा गुल। जरमीना के मुंह से बेइख्तियार आयशा गुल निकला। नहीं नहीं, आयशा गुल नहीं, आयशा सिद्दीका नाम है मेरा। उसने मुस्कुराते हुए उसको कहा। मगर मुझे तो आप आयशा गुल लगी है, बिल्कुल जन्नत के पत्ते की आयशा गुल जैसी। जरमीना ने इस कदर मासूमियत से कहा कि उसने बड़े प्यार से उसके चेहरे पर हाथ रखा। आप मुझे आयशा गुल कह सकती है जरमीना। अच्छा जरमीना, अब मेरी क्लास का वक्त है, मैं क्लास लेने जा रही हूँ। अल्लाह ने चाहा तो फिर मिलेंगे। एक बात याद रखिएगा जरमीना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र पे जिसकी आंखों से आंसू रवा हो वही सच्चा आशिक रसूल है। उसने उठते हुए जरमीना की तरफ देखा और उसी धीमे से लहजे में बोली और खुदा हाफिज कह के वहां से चली गई। दिल के आईने में है तसव्वुर यार, जब ज़रा गर्दन झुकाई देख ली। वो अपने उसी अंदाज में भागता हुआ हाथ में मोबाइल और चाय का कप लिए क्लास में आया। कहते हैं जब आपको मोहब्बत हो जाए तो आपको उस मोहब्बत को कबूल करने में वक्त लगता है और वो जितना वक्त होता है आपके लिए एक एक सेकंड की अजियत का सबब बनता है और जब वो मोहब्बत कबूल हो जाए आपको अंदर से एक सुकून मिलता है। आप अपने महबूब की सूरत से फिर भागते नहीं हैं, महबूब को सोचते हैं, उसके एक दीदार के लिए पूरी दुनिया को दांव पे लगा देते हैं। वजदान को भी अपनी मोहब्बत के कबूल करने पे एक सुकून मिला था। अब वो उस मोहब्बत से भागता नहीं था, उसको हर तरह से कबूल करता था। सलाम के बाद अब वो बगैर कुछ बोले अटेंडेंस लेता था और रवानी से बोलता चला जाता, बगैर मुस्कुराए, बगैर किसी से बात किए। आज भी वो ऐसा ही कर रहा था कि उसके दिल को अजीब सी घुटन होने लगी। आज रोल नंबर बारह पे कोई नहीं बोला था। उसने एक बार फिर रोल नंबर बारह कहा, फिर कोई नहीं बोला। उसके हाथ कांपने लगे, दिल को जख्मी कर देने वाला एहसास उसके अंदर हुआ। उसने नजरें उठाई। वो जो कभी रोल नंबर बारह पे नजरें उठा के नहीं देखता था, आज उसकी नजरें पूरी क्लास का ताकुब करने लगी। वो बगैर कुछ बोले एक एक कुर्सी पे नजरें घुमाता उस एक लड़की को देखने लगा जिसके सामने वो हार गया था। Where is roll number twelve? उसने खुद पे काबू पाते हुए बगैर किसी तासुर के फिजा की तरफ देखते हुए पूछा। सर वो लाइब्रेरी गई थी, मैं उसको लेने भी गई थी मगर वो वहाँ नहीं थी। मैं उसको हर जगह देखा जहाँ हम होते हैं मगर वो कहीं नहीं मिली। वो रोने वाले अंदाज में बोलती गई और सामने खड़े सैयद वजदान हुसैन शाह के दिल पे छुरियां चलने लगी। उसको लगा जैसे उसका दिल कोई छोटा छोटा करके काट रहा है।
आप हर वक्त उनके साथ होती है, फिर अकेला क्यों छोड़ दिया इसे? उसको पता था अगर कोई और लड़की होती तो वो शायद क्लास से छुपी होती, मगर ये तो जरमीना थी जो कभी अकेली नजर ही नहीं आई थी, जो डर से किसी लड़की से बात भी नहीं करती थी। वो काफ़ी टाइम से नहीं मिल रही, वो किधर है? सर, मैंने बहुत ढूंढा उसको। अब फिजा बाकायदा रोने लगी थी। ढूंढा तो मिली क्यों नहीं? उसने ऐसे अंदाज में कहा कि सब हैरान रह गए। आप आए मेरे साथ फिजा। वो सब कुछ वहां छोड़ के फिजा के साथ क्लास से बाहर चला गया। उसके इस अंदाज पे सारे क्लास वाले उसको गौर से देखने लगे। उसकी आंखों की वहशत सबको साफ साफ दिखाई देने लगी। आज वो उन सबको एक टीचर से ज़्यादा एक दीवाना लग रहा था जो अपनी महबूबा की गुमशुदगी पे मारा मारा फिर रहा हो। आप आखिरी दफ़ा कहाँ बैठे थे? उसने मुंह से पसीना साफ करते हुए फिजा से पूछा। सर, आखिरी दफ़ा हम यहाँ ग्राउंड में बैठे थे। वो लाइब्रेरी जाने की जिद करने लगी। मैं यही फूलों के पास बैठी थी, वो लाइब्रेरी चली गई। आपकी क्लास से दस मिनट पहले मैं उसको ढूंढना शुरू हुई, मगर वो कहीं नहीं मिली। वो तो बहुत डरती है सबसे, उसकी तो कोई दोस्त भी नहीं मेरे अलावा। वो तो मेरे अलावा कहीं जाती भी नहीं है। फिजा रोते हुए उसको एक एक लफ्ज़ बताने लगी और वो पागलों की तरह इधर उधर देखने लगा, कहीं से उसको वो नज़र आ जाए, कहीं से उसको वो हिजाब वाली सूरत नज़र आ जाए, मगर वो कहीं नहीं थी। उसको लगा उसका दिल फटने लगा है, अगर कुछ देर उसको वो नज़र ना आई तो शायद वो मर जाएगा। उसने अपनी जेब से सिगरेट निकाले और पीने लगा। आज सैयद वजदान हुसैन शाह को सिगरेट पीते हर कोई देख रहा था। आज उस दीवाने की दीवानगी सारा जहां देख रहा था और वो मारा मारा फिर रहा था, बगैर कुछ सोचे बगैर कुछ समझे। उसको याद ही नहीं रहा वो एक टीचर है और सब उसको देख रहे हैं। वो इधर से उधर भागता रहा, एक सिगरेट सिगरेट ख़त्म होता तो दूसरा लगा लेता। आज वो पूरी दुनिया को अपने इस रवैये से चीख चीख के बता रहा था, हाँ मुझे मोहब्बत हो गई है, वो जो मोहब्बत से कहीं ऊपर होता है, मुझे उस लड़की से इश्क है। वो लाइब्रेरी में गया, एक एक बंदे को देखने लगा, मगर उसको वो वहाँ नज़र नहीं आई। खैरियत वजदान सर? हर कोई उसकी ये जुनूनियत देख कर उससे एक ही बात पूछता और वो सिगरेट हाथ में लिए बगैर जवाब दिए भागता चला जाता। क्या हुआ सर को? बाहर खड़े होने वाला हर स्टूडेंट उसको देख के आपस में एक दूसरे से पूछता और वो सबसे बेनियाज उसको बस देखता रहा। मलका कहाँ हो तुम? वो सीढ़ियों के पास रुका, उसका सांस फूलने लगा। उसने अपने दोनों हाथ अपने घुटनों पे रखे और लंबे लंबे सांस लेने लगा। कहाँ हो तुम? सुनो, आ जाओ मेरे सामने मलका, इससे पहले कि वजदान का दिल धड़कना भूल जाए, उसकी सांसें रुक जाए। जरमीना। फिजा जरमीना को स्टेडियम के एक कोने में बैठे हुए देख के ऊंचा सा चिल्लाई, क्या कर रही हो तुम यहाँ? फिजा ने उसी लहजे में उससे पूछा। वो जो अपने हाथ में किताब लिए बैठी थी चौंक के उसकी तरफ पलटी। क्या हुआ है फिजा? उसने फिजा को पहली दफ़ा इतने गुस्से में देखा था। मुझसे पूछ रही हो क्या हुआ है? क्या कर रही हो तुम यहाँ? यहाँ पे मरने आना था तो मुझे बता के आती ना। फिजा के लहजे में गुस्सा, फिक्र, परेशानी सब का तासुर झलक रहे थे।
मैं लाइब्रेरी में थी, फिर यहाँ देखा कोई नहीं है तो सोचा कुछ देर यहाँ पे बैठ के किताब पढ़ लूँ, मगर तुम्हें क्या हुआ है? वो अब भी हैरत से फ़िज़ा को देखती रही, वो ऐसा क्यों कर रही है, आखिर हुआ क्या है फ़िज़ा? बकवास बंद करो अपनी, टाइम देखा है तुमने? वजदान सर की क्लास का टाइम भी ख़त्म हो गया है। ओ यारा जी, मुझे तो होश ही नहीं रहा, मुझे पता ही नहीं चला। उसने हाथ में बंधी घड़ी को एक नज़र देखा और फिर फ़िज़ा को देखने लगी। उसका गुस्सा बिल्कुल जायज़ था, वो कैसे किताब में गुम होगी कि उसको खबर ही नहीं हुई। और सर उनकी क्लास? चलो अब इधर से, वजदान सर तुम्हें कब से ढूंढ रहे हैं? फ़िज़ा ने उसका हाथ पकड़े हुए उसको लेके के जाने लगी। वजदान सर? वो चलते चलते एकदम रुकी, जैसे उसको लगा उसने सुनने में कोई गलती की है। वजदान सर उसको ढूंढ रहे हैं? जी हाँ वजदान सर, वो कब से तुम्हें हर जगह ढूंढ रहे हैं। लेकिन वो मुझे क्यों ढूंढ रहे हैं? उसने एक बार फिर हैरत से उससे पूछा। जरी, अपनी बकवास बंद करो, चलो, सर कब से पागलों की तरह तुम्हें ढूंढ रहे हैं। उसने गुस्से में जरमीना का हाथ पकड़ा और फिर से उसको घसीटने लगी। हाँ वही तो मैं भी पूछ रही हूँ ना, सर मुझे क्यों ढूंढ रहे हैं? क्लास में इतने लोग बंक भी करते हैं, सर ने तो कभी नहीं ढूंढा उनको, फिर मुझे क्यों? उसने एक बार फिर उससे पूछा जो गुस्से में चली जा रही थी और उसको हाथ पकड़े घसीटी जा रही थी। जरी, ये बकवास जो तुम मुझसे पूछ रही हो ना, तुम सर से पूछना, वो पागलों की तरह तुम्हें क्यों ढूंढ रहे हैं? अब की बार उसका लहजा और अंदाज ऐसा था कि वो बगैर कुछ पूछे उसके साथ साथ चलने लगी। मुझे तो लगता है वजदान सर कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं उसमें। इरम ने क्लास में बैठे हानिया को देखते हुए कहा जो उसके साथ वाली कुर्सी पे बैठी थी। इंटरेस्ट? वो क्यों लेंगे उस जरमीना में इंटरेस्ट? हानिया ने सुर्ख होते हुए चेहरे के साथ इरम को देखा, जबकि उसको खुद भी कुछ ऐसा ही वहम हुआ था। आज जिस वजदान को वो देख रहे थे उससे तो सबको पता चल रहा था कि वजदान के लिए जरमीना क्या अहमियत रखती है। तुमने देखा नहीं है हानिया वो कैसे क्लास से बाहर गए हैं और कैसे इधर से उधर फिर रहे हैं, सिर्फ उसको ढूंढने के लिए, जैसे वो बच्ची है कोई जो खो गई है। इरम, ऐसा कुछ नहीं है, वो अपने हर स्टूडेंट को लेके ऐसे ही पॉसेसिव होते हैं और जरमीना में ऐसा कुछ भी खास नहीं है जो सर वजदान जैसा बंदा उसके पीछे पड़े। उसने नजरें झुकाए हुए पुरसोच से अंदाज में इरम को कहा। उसके दिल में एक आग लगी हुई थी, कैसे वो उनके ऑफिस गई और कैसे उन्होंने उसको दूर धुतकार दिया और आज उस जरमीना के लिए कैसे मारे मारे फिर रहे हैं। जरमीना, तुम हानिया का मुकाबला कभी नहीं कर सकती, कभी नहीं। वजदान को हानिया ने चाहे वो सिर्फ उसका है और अब तो मेरी चाहत मेरी जिद बन गई है, मैं उसको हासिल करके रहूंगी। कोई कुछ भी कर ले, वजदान सिर्फ हानिया का ही है, सिर्फ हानिया का। उसने आंखों में आंसू लिए जलते दिल के साथ दिल ही दिल में कहा। वो सीढ़ियों के पास ऐसे ही खड़ा था जैसे उसने आज बहुत काम किया हो, वो बहुत थक गया हो। अब उसकी एक भी कदम चलने की हिम्मत नहीं थी। वो घुटनों पे हाथ रख के झुक के खड़ा था।
आज पांच बहनों का अकलौता भाई, अपने माँ बाप का अकलौता बेटा एक लड़की के लिए यूं दीवाना फिर रहा था। उसको आज उस लड़की के अलावा किसी की कोई होश नहीं थी। आज उसकी एक ही तमन्ना थी, बस एक बार, सिर्फ एक बार वो उसको अपने सामने देख ले। उसने आंखें बंद की और आंखों का कनौ साफ करने लगा जिससे मुसलसल आंसू निकले जा रहे थे। क्या मोहब्बत इतनी बेबस होती है? क्या हर कोई मोहब्बत में इतना ही बेबस होता है या वही हुआ था? क्यों वो उस एक लड़की को देखने के लिए दीवाना बना हुआ है? आखिर क्यों? वो आंखों को मसलता हुआ जैसे ही ऊपर उसको सामने से आते हुए हिजाब में वो लड़की नजर आई। वो आज भी पहले दिन की तरह हिजाब के साथ कंधों पे चादर लिए दूसरी लड़की के हाथों में हाथ डाले उसके पीछे पीछे आ रही थी। उसने उसको एक बार देखा और गर्दन झुका ली। ऐ मेरे मौला, तू मुझ गुनाहगार की भी सुनता है, बेशक तू बहुत रहीम है। वो जो कुछ वक्त पहले इधर उधर दीवाना वार फेरा था, एकदम पुरसकून हुआ, जैसे उसको उसकी दुनिया मिल गई हो। उसने खुदा से बस आज उसके एक दीदार की दुआ की थी, या अल्लाह बस एक दफ़ा, सिर्फ एक दफ़ा वो मुझे नज़र आ जाए। उसके नज़र आते ही उसका दिल चाहा वो वही सजदे में गिर जाए, खुदा का रो रो के शुक्र अदा करे, सजदे में गिरे और फिर कभी भी ना उठे, उसको मांगता रहे। उसने अभी तक खुदा से उस लड़की को नहीं मांगा था। वो खुद को उस पाकीज़गी के काबिल नहीं समझता था। वो नहीं चाहता था वो उसको मांगे, वो लड़की उसको मिले, वो तो बस उसकी मोहब्बत में मर जाना मांगता था। जैसे जैसे वो हिजाब में मलबूस सफ़ेद चादर कंधों पे किए नज़दीक आ रही थी, उसके दिल की धड़कन और तेज़ हो रही थी। उसके सारे ऐसा जवाब दे रहे थे। उसको लगा उसकी टांगों में से रफ्ता रफ्ता सांस निकल रहा है, वो अभी गिर जाएगा। उसकी आंखें अभी छलक जाएंगी, उसके होंठ कपकपाने लगेंगे, वो खुद पे काबू नहीं पा सकेगा, वो उसके सामने गिर जाएगा। वो जैसे जैसे करीब होती कि उसकी झुकी नज़रें उसके करीब आते कदमों का ताकुब करने लगी। वो उसके पास आई ही थी कि उसने खुद को संभाला और अपने मखसूस अंदाज में उसको एक नज़र भी देखे बगैर वहां से दौड़ता हुआ चला गया। उसके वहां से जाने पे फिजा ने जरमीना की तरफ देखा। अभी तो इतना पागलों की तरह ढूंढ रहे थे और अभी देख के बात भी नहीं की। फिजा जरमीना को देखते हुए हैरत से कहने लगी, वो सैयद वजदान हुसैन शाह जरमीना को क्यों ढूंढेगा? जरमीना ने नजरें झुकाए हुए फिजा से कहा, मगर जरी अभी तो इतना अच्छा छोड़ो ना, छुट्टी हो गई है जान जी, मेरा इंतजार कर रहे होंगे। फिजा बोल ही रही थी कि जरमीना ने उसकी बात को काट दिया और चलने लगी। सर ने उससे एक दफ़ा भी नहीं पूछा और ये कह रही है कि मुझे ढूंढ रहे थे। जरमीना दिल ही दिल में सोच रही थी, उसको अजीब सा दुख हुआ था वजदान के ऐसे जाने पे। खैर मुझे क्या, नहीं पूछा तो ना पूछे, उसने दिल में सोचते हुए कहा। जान जी किधर है आप? या अल्लाह क्या होगा, मैं अकेले कैसे यूनिवर्सिटी में बैठूं?
अब तो सब जा रहे, मैं क्या करूँगी, कैसे जाऊँगी? मैं तो पहले कभी लोकल गाड़ी पे नहीं की, मैं क्या करूँगी? जान जी किधर है आप, आए क्यों नहीं अभी तक मुझे लेने? वो यूनिवर्सिटी के दरवाजे के पास बैठी हुई भाई का इंतज़ार कर रही थी। वो बार बार चौकीदार से पूछ रही थी, चचा मेरी गाड़ी तो नहीं आ रही ना नज़र? नहीं बेटा, मैं पहचानता हूँ तुम्हारा गाड़ी आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। वो बार बार उठती और फिर बैठ जाती। या अल्लाह, मैं क्या करूँ अब? बेटा आप परेशान ना हो, आपकी गाड़ी आ जाएगी। चचा पूरी यूनी खाली होगी, मैं कैसे बैठूंगी इतना इससे? नहीं नहीं बेटा, सब टीचर्स अंदर ही है, उनका कोई मीटिंग सीटिंग चल रहा है। रिजवान खान ने उसको परेशान होता देख के कहा, चचा आप प्लीज़ एक बार फिर देखें ना। हाँ हाँ मैं देखता हूँ, तुम परेशान ना हो। वो दरवाजे से बाहर जाके देखने लगा। टाइम गुजरता गया और वो ऐसे ही बैठी रही। उसकी हिम्मत अब जवाब देने लगी। वो उठी और यूनिवर्सिटी के गेट के बाहर गई। किधर जा रहे तुम? रिजवान खान ने उसको गेट से बाहर जाते देख के पूछा। घर जा रही हूँ मैं। चला जाएगा अकेला? जी चचा मैं चली जाऊंगी, आप परेशान ना हो। वो यूनिवर्सिटी के गेट से होते हुए रोड तक आई। वो पहली दफ़ा ऐसे रोड पे खड़ी हुई थी। या अल्लाह मेरी इज्जत की हिफाजत करना। वो आती जाती गाड़ियों को देखने लगी और दिल ही दिल में खौफजदा सी दुआ मांगती रही, अल्लाह पाक आपको पता है ना मुझे डर लगता है, प्लीज़ मेरी मदद करे। वो आंखें बंद किए बस अल्लाह से अपनी इज्जत की हिफाजत मांगती रही। उसके खड़े होने पर हर टैक्सी वाला रुकता और उससे पूछता, कहाँ जाना है बीबी? मगर वो किसी को भी जवाब दिए बगैर नीचे देखने लग जाती और टैक्सी वाले भी एक मिनट रोक के वहाँ से चले जाते। कितनी ही गाड़ियाँ उसके पास रुकी थी मगर वो किसी एक पे भी नहीं बैठी। वो नज़रें झुकाए दुआ कर रही थी कि अचानक उसको एक आवाज़ आई, आप? उसने अपनी झुकी नज़रें उठाई और सामने खड़े शख्स को देखने लगी जिसने उसके नज़रें उठते ही अपनी नज़रें झुका ली। भाई और कितना टाइम लगेगा? सुल्तान ने शदीद परेशानी से मैकेनिक से पूछा जो पिछले एक घंटे से उसकी गाड़ी के नीचे लेटा पुर्जे निकाल और डाल रहा था। भाई बस पंद्रह मिनट और लगेंगे, फिर आपकी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उस मैकेनिक ने गाड़ी के नीचे से सुल्तान को बताया। पंद्रह मिनट मजीद? उसने घड़ी पे टाइम देखा जो चार बज के पाँच मिनट बजा रही थी। जरी को तो ढाई बजे छुट्टी हो जाती है, वो क्या कर रही होगी? अब यहाँ कोई गाड़ियाँ भी नहीं है जो मैं लोकल जाऊँ और बाबा जान और लाला गुल भी दूर है। या मेरे मालिक मैं क्या करूँ अब? वो सोचता हुआ कभी इधर टहलता, कभी उधर, कभी गाड़ी के पास आके खड़ा हो जाता। यार तुमसे एक घंटे में एक गाड़ी नहीं ठीक हुई? हाँ जी, अब गाड़ी में काम ही इतना था कि मैं क्या करता, उसने बुरा बनाते हुए कहा और फिर पुर्जे जोड़ना शुरू हो गया। काश मैं जरी को मोबाइल ले देता, मुझे उसकी खैरियत का पता चल जाता, उसने वहाँ खड़े खड़े सोचा और फिर मैकेनिक के पास गया।
रुकैया, सुल्तान को फिर से फ़ोन लगाओ, अभी तक वो क्यों नहीं लाया उसको? दादी अम्मा अपने कमरे से बाहर आई थी और रुकैया बेगम ने तीसरी बार फ़ोन कर चुकी थी। अम्मा, सुल्तान कह रहा है बस थोड़ा सा काम रह गया, बस पंद्रह मिनट में चला जाएगा। ऐसा भी का काम जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। ज़रमीना गुल क्या कर रहा होगा वहाँ अकेले? अब की बार उनकी परेशानी में और इजाफा हुआ था। अम्मा, मैंने कहा भी था जरी को एक मोबाइल ले दे, उसे कौन सा शौक था मोबाइल का, मगर मैंने उसी दिन के लिए कहा था। आज उसके पास मोबाइल होता तो हमें इतनी परेशानी ना होती, हमें उसकी कोई खबर तो मिल जाती। अब पता नहीं किधर होगी वो, इतना वक्त हो गया है। रुकैया बेगम दादी अम्मा से ज़्यादा परेशान थी, बार बार दुआ कर रही थी, या अल्लाह मेरी बच्ची की हिफाजत करना, उसको अपने अमान में रखना, उसको तो रास्तों का भी नहीं पता क्या कर रही होगी वो। और यूनिवर्सिटी का माहौल, उनको यूनिवर्सिटी के माहौल पे हमेशा परेशानी होती थी, आज तो वक्त भी इतना हो गया था। नहीं नहीं, मेरी बच्ची बहुत समझदार है, खुद की हिफाजत करना जानती है। अम्मा ने खुद को तसल्ली दी और वज़ू करने लगी। उन्होंने ज़रमीना की खैरियत से वापस आने के लिए नवाफिल पढ़ने थे। वो वैसे ही उसके पास नज़रें झुकाए खड़ा था। वो सर, मेरी गाड़ी नहीं आई। उसने उसको देखते हुए कहा। ये पहली बार थी वो उसके इतने करीब खड़ी थी। उसको लगा जैसे वो आज किसी और ही दुनिया में है। वो उसके इतने पास थी कि दरमियान से कोई तीसरा बंदा नहीं गुजर सकता था। ये कैसी मोहब्बत है मेरे मौला, मेरी महबूबा मेरे सामने खड़ी है और मुझ में इतनी हिम्मत भी नहीं कि मैं उसको नज़र उठा के देख सकूं। उसने ज़रमीना के इतने पास खड़े होते हुए सोचा। बाबूजी कुछ दे दो, सुबह से कुछ नहीं खाया मैंने, कुछ दे दो। वो दोनों वहां रोड पे खड़े ही थे कि इतने में एक लड़की आई, मुसलसल उससे मांग रही थी। वो मांगने वालों के हाथ हमेशा मुस्कुराते चेहरे के साथ भरा करता था, मगर उसको सख्त नफरत थी उन लोगों से जो पेशावराना मांगते थे, जिन्होंने मांग के पेट पालना एक पेशा बना रखा था। वो उन लोगों को धुतकारता भी नहीं था, मगर उनके खाली हाथ कभी भरता भी नहीं था। वो लड़की मांगती रही और उसने उसको बस यही कहा, बेटा चले जाइए यहाँ से आप। उस लड़की को पता चल गया था उससे उसे कुछ भी नहीं मिलना। वो जल्दी जल्दी वहां से गई और किसी और के पास खड़ी होगी और वही मखसूस जुमले दोहराने लगी। आप कहें तो मैं आपको छोड़ दूं? वो अपनी नज़रें झुकाए उसकी तरफ मुड़ते हुए पूछने लगा। नहीं सर, मैं चली जाऊंगी। उसने उसकी तरफ देखते हुए नरमी से कहा। आए मैं आपको गाड़ी में बिठा दूं। वो थोड़ा सा आगे हुआ ही था कि फिर वही लड़की आ गई। बाबू कुछ दे दो ना, कुछ तो दे दो। आप ही आप ही कुछ दे दो। वो अब की बार ज़रमीना की तरफ मुड़ी थी, उसके सामने हाथ फैलाने लगी। बेटा मैंने आपको कहा है ना, जाए यहाँ से। ज़रमीना की तरफ उसको जाता देख के अब उसने सख्ती से उस लड़की को बोला था, मगर वो लड़की वहां से हिलने का नाम नहीं ले रही थी। बाबू कुछ तो दे दो ना, इसकी प्यारी आंखों का सदका ही दे दो।
उसने जरमीना की तरफ देखते हुए बड़े शौक से वजदान को कहा। वजदान को लगा अब की बार वो वहां से हिल नहीं पाएगा। वो उससे उन आंखों का सदका मांग रही थी जिस पे उसने अपना आप हार दिया था, जिन आंखों को देख के वो दुनिया को भूल गया था। वो भूल गया था कि वो सैयद वजदान हुसैन शाह है जिस पे खूबसूरत से खूबसूरत लड़की मरती है। आज वो लड़की उसकी आंखों का सदका मांग रही है जो उसको अपनी आंखों से मरने की सकत रखती थी। उसने एक लम्हे को अपनी आंखें बंद की और दिल में बोला, उसकी आंखों के सदके में मेरी जान ले लो, मेरी सारी ज़िंदगी ले लो, क्या इससे बड़ा भी कोई सदका हो सकता है जो किसी को कोई दे? वो उस लड़की के पास गया, अपना वॉलेट निकाला और उस लड़की को पाँच हज़ार का नोट दिया। उसके पास उसकी आंखों का सदका देने के लिए उसके वॉलेट में से बड़ा कोई नोट नहीं था। उस लड़की ने पैसे लिए और उलट पुलट कर देखने लगी। उसने कभी पाँच हज़ार का नोट देखा ही नहीं था। उसको पता ही नहीं था उसके पास कितने का नोट है। उसके हाथ में कुछ तो आया था, वो खुश थी। वो समझ रही थी ये दोनों मियाँ बीवियाँ। उसने उनको दुआ दी थी, खुदा तुम दोनों की जोड़ी को सलामत रखे। उसके इस बात ने वजदान के दिल में सुकून उतरा, चेहरे पे हल्की सी मुस्कान आई जो सिर्फ वही महसूस कर सकता था और उसके दिल ने आमीन कहा। जरमीना ने यह सारा मंजर देखा था। उसने पाँच हज़ार का वो नोट भी देखा था जो उसने उस लड़की को दिया था जिसको वो दस रुपये देने का भी रवादार नहीं था। वो उसकी तरफ देखती रही और वो नजरें झुकाए खड़ा रहा। आई मैं आपको गाड़ी में बिठा दूँ, उसने जरमीना की तरफ मुड़ते हुए कहा जो उसको देखे जा रही थी और वो नजरें झुकाए उसके पास था। वो उससे पूछना चाहती थी उसने क्यों उस लड़की को पाँच हज़ार दिए। उस लड़की ने तो उससे आंखों का सदका मांगा था, उसने तो कभी उसकी आंखें देखी ही नहीं है, फिर उसने क्यों उसकी आंखों का सदका पाँच हज़ार दिया है? जरमीना वो ये सब सोच ही रही थी, उसने एक आवाज़ सुनी और एकदम पीछे मुड़ी। जान जी आप? कौन था ये जरी? सुल्तान ने गाड़ी चलाते हुए कुछ वक्त बाद उसकी तरफ देखते हुए पूछा। मेरे टीचर है ये, वजदान सर, उसने शीशे से बाहर देखते हुए कहा। तुम बाहर क्यों आई थी? तो किधर जाती मैं? उसने यकीनन रोते हुए कहा। वो पहली दफ़ा ऐसे सड़क पे खड़ी हुई थी, इतना इंतज़ार किया था। जरी ये लो मोबाइल। सुल्तान ने अपनी जेब से मोबाइल निकाला और जरी की तरफ किया। मुझे नहीं चाहिए। वो जो कब से मुंह बनाए बाहर देख रही थी, मोबाइल को देखते हुए साफ इनकार कर दिया। लेकिन इसकी ज़रूरत है जरी, आज अगर मोबाइल होता तुम्हारे पास तो इतनी परेशानी ना होती, तुम इस तरह रोडों पे किसी गैर मर्द के साथ ना खड़ी होती। उसने आखिरी जुमला उसको देखते हुए कहा। जरी को एकदम करंट लगा, उसका दिल एकदम से धड़कने लगा। गैर मर्द? उसने अपने दिल में वो जुमला दोबारा दोहराया और मोबाइल लेते हुए शीशे से बाहर देखने लगी। वजदान, मुझे बात करनी है तुमसे। फातिमा का लहजा इतना सख्त था कि उसको एक मिनट के लिए यकीन ही नहीं हुआ ये उसी की बहन है जो उससे बात कर रही है। जी आपी। खाने का आखिरी नवाला उसने प्लेट में ही छोड़ते हुए कहा। अगर वो आखिरी नवाला डाल भी लेता तो बहन का ये रवैया देख के शायद नीचे न कर पाता।
आप ही खैरियत तो है ना? बहन की तरफ देखते हुए उसने पूछा। जी खैरियत है, रात को तुम्हारे कमरे में आके बात करते हैं। अब की बार लहजे के साथ साथ नज़रों में भी सख्ती आई थी। मगर आप ही कहा ना रात में करेंगे बात। वो उठी और बर्तन उठा के ले जाने लगी। जो कभी उससे ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं करती थी, आज वो उसका एक अलग ही रूप देख रहा था। ज़रूर कोई बड़ी बात है, वरना आप ही तो कभी ऐसा नहीं करती। वो वही कुर्सी पे बैठा हुआ सोचने लगा, ओह कहीं आप ही ने मेरी डायरी तो नहीं देख ली। अचानक से उसके दिमाग में वो डायरी आई जिसमें वो अपनी मलका के लिए शेर लिखता था, कभी उसकी आंखों पे तो कभी उसकी मासूमियत पे। वो भागता हुआ अपने कमरे में गया और जल्दी जल्दी अलमारी का दरवाज़ा खोलने लगा। या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है आप ही ने डायरी नहीं देखी मेरी। उसने डायरी को वही देख के सुकून का सांस दिया और फिर से डायरी वहां रख दी जहां वो पड़ी थी। वो हमेशा से हर छोटी छोटी बात सोचती थी। उसको लोगों की बातें बहुत कम समझ आती थी। हमेशा सीधी सीधी बातें करने वाली बहुत कम दूसरों की बातों को समझती थी। और आज तो उसके पास सोचों का एक वसी समंदर था। उसने बहुत कुछ सोचना था, बहुत सारी बातों का मतलब निकालना था। वो हमेशा आंखें बंद किए बाजू को अपनी आंखों पे रख के सोचा करती थी। जरी वो आंखों पे हाथ रखे ड्राइंग रूम के एक सोफे पे लेटी थी। आज वो बिल्कुल चुप थी। जरी अब की बार रुकैया बेगम उसके पास आई थी और उसको बाजू से पकड़ कर हिलाया। जी अम्मा। वो जो सोचों में गुम थी एकदम से उठी और सोफे पे ही बैठ गई। क्या हुआ है जरी, कोई परेशानी है? नहीं अम्मा, कोई परेशानी नहीं है। तो फिर ऐसे क्यों लेटी हो? ऐसे ही अम्मा। जरी अगर कोई परेशानी है तो अपनी माँ से ना छुपाना। वो हमेशा उसके यूनिवर्सिटी जाने के बाद बहुत फिक्रमंद रहती थी। हर छोटी छोटी बात को दिल पे ले लेती थी। उनके दिल को हर वक्त अजीब सा डर रहता था। अम्मा आप परेशान ना हो, कोई परेशानी नहीं है। आज जान जी का इंतज़ार करती रही ना तो बहुत थक गई हूँ। उसने माँ की तरफ देखते हुए हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा, मोबाइल दिया है ना सुल्तान ने तुम्हें? जी अम्मा दिया है। अब बस यूनिवर्सिटी को मोबाइल लेके जाना ताकि आइंदा ऐसा कोई मसला हो तो तुम्हारी खैरियत का पता तो हो हमें। अच्छा जरी अब जाओ सो जाओ, सुबह सैरी भी करनी है, तरावी पढ़ के सो जाना बस, फिर तुमसे उठा नहीं जाता। उन्होंने वहां से उठते हुए उसको कहा। आज रमज़ानुल मुबारक की पहली रात थी। जरी को अंदाज़ा भी नहीं था कि रमज़ानुल मुबारक का महीना उस पर क़यामत की तरह बरसेगा। आप ही क्या हुआ है, क्यों कर रही हैं आप ऐसे बात? उसने बहन की तरफ देखते हुए कहा जो उसके पास उसके बेड पे बैठी थी। वजदान ये तुम मुझसे ना पूछो, ये तुम खुद से पूछो क्यों कर रही हो ये, क्यों कर रही हो मैं ऐसे बात। उसने उसी सख्त लहजे में उसकी तरफ देखते हुए कहा, आप ही अब मुझे परेशानी हो रही है, बताए ना क्या हुआ है। वजी ये क्या है? वो खड़ी और उसके सरहाने के नीचे से वो डिबिया निकाली और उसके सामने रखी।
आपी, ये आपको कैसे? उसका सांस हलक में अटकने लगा। उसको यकीन ही नहीं हुआ उसकी बहन को कैसे पता चल सकता है? उसको ये सिगरेट की डब्बी कैसे मिल सकती है? वजदान, अब बोलोगे कुछ? क्या है ये? उसने सिगरेट की पड़ी हुई डब्बी की तरफ इशारा करते हुए कहा। वो जो उसके सामने नजरें झुकाए बैठा था, बोलने के लिए उसके पास कोई अल्फाज नहीं थे और बहन को वो झूठ कहना नहीं चाहता था। स्मोकिंग करने लगे हो तुम वजी? अब की बार उसका लहजा बिल्कुल नरम था। उसने उससे बहुत नरम नरमी से पूछा, उसका चेहरा ऊपर किया। वो आपी। उसकी झुकी नजरें ऊपर उठी। बहन की अनजान होती आंखों में उसने एक पल को देखा और फिर नजरें झुका ली। वजी, कौन है वो लड़की? उसने उसकी झुकी नजरों को देखते हुए पूछा। मेरी स्टूडेंट है आपी। उसने बगैर झूठ बोले अपनी मोहब्बत को कबूल कर लिया था। जिस मोहब्बत को उसने खुद कबूल कर लिया तो उसको छुपाने का क्या फ़ायदा था? वो आम लड़कों की तरह नहीं था जो छुपी मोहब्बत करता, लड़कियों को मोहब्बत के झांसे में लाता और मजबूरी का बहाना बना के उसको छोड़ देता। उसने मोहब्बत की थी और आज वो उस मोहब्बत को कबूल भी कर रहा था। खुदा के सामने उसने बहुत पहले कबूल कर ली थी, आज वो अपनी बहन के सामने भी कबूल कर रहा था। या अल्लाह, मैं क्यों सोच रही हूँ इतना? मेरा ताल्लुक ही क्या है उनसे जो मैं ऐसे सोचे जा रही हूँ? मगर उन्होंने क्यों किया ऐसा? क्यों उन्होंने उस लड़की को पाँच हज़ार दिए जिसको वो दस रुपये भी नहीं दे रहे थे? उन्होंने कब देखी है मेरी आंखें? मुझे तो उन्होंने कभी देखा ही नहीं, हमेशा मुझे इग्नोर किया। क्लास में सबको देखते हैं सवाए मेरे, सबका नाम भी लेते, मेरा तो नाम लेते उनको गुनाह होता है। जब इतना इग्नोर करते हैं तो पाँच हज़ार एक मांगने वाली को क्यों? वो हमेशा की तरह अपनी डायरी पे लिखते हुए अल्लाह से बातें कर रही थी। मैं क्यों सोच रही हूँ उनको, क्यों मैं अपनी डायरी पे उनको लिख रही हूँ? उसने अपनी डायरी को पढ़ना शुरू किया जो उसने कई दिनों से लिखी थी और एक दफ़ा भी नहीं देखा था वो क्या लिख रही है। जैसे ही वो पढ़ने लगी उसको बहुत हैरत हुई। उसने पिछले कई सफ़ों पे बस एक ही शख्स का जिक्र किया था बगैर उसका नाम लिए। कहाँ की है वो लड़की? पाँच सेरा की है आपी। उसने वैसे ही नजरें झुकाए रखी और बहन सवाल पे सवाल पूछने लगी और वो हर सवाल का जवाब देता रहा। कौन सी क्लास में है वो? फर्स्ट सेमेस्टर जोलॉजी कर रही है। कब से तुम्हें उससे मोहब्बत हुई? बहन उसका चेहरा देखते बस पूछती गई। इस सवाल का जवाब तो मुझे भी नहीं पता आपी, मैंने बस उसको एक नज़र देखा था और फिर पता नहीं मुझे कब उससे मोहब्बत हो गई। अब की बार उसने बहन को देखते हुए कहा, प्यारी है? बहन ने बड़े तजस्सुस से पूछा। उसको पता था उसका भाई जिस लड़की को पसंद करेगा वो दुनिया की हसीन तरीन लड़की होगी। बहन के इस सवाल पर उसने आंखें बंद कर ली। वो सोच रहा था, क्या उसने उससे ज़्यादा प्यारी लड़की कोई देखी है? क्या उससे प्यारा कोई है इस दुनिया में जो उसने देखा हो? वो आंखें बंद किए बैठा था कि उस हिजाब वाली का सरापा फिर से उसकी नज़रों के सामने से गुजरा और उसके चेहरे पे एक मुस्कुराहट आई। वजी, क्या वो बहुत प्यारी है? बहन ने उसके चेहरे पे मुस्कुराहट देख के एक बार फिर से पूछा।
आज से पहले उसने उसके चेहरे पे किसी लड़की के जिक्र पे ऐसी मुस्कुराहट नहीं देखी थी। वो समझ सकती थी वो लड़की उसके लिए क्या बन गई है। आपी, मैंने उसको बस हिजाब में देखा है, मैंने बस उसकी आंखें देखी है और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ मैंने आज से पहले इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी। वो मुस्कुराता हुआ बस बोलता चला जा रहा था। क्या मतलब बस हिजाब में देखा है? अगर वो लड़की प्यारी ना हुई तो? उसने भाई की इस बात में बहुत हैरत से उसको देखा। आपी, क्या मोहब्बत खूबसूरती से ही होती है? क्या एक लड़की खूबसूरत ना हो तो उससे मोहब्बत का कोई हक नहीं होता मर्द को? मुझे उसकी खूबसूरती से कोई मतलब नहीं है आपी। मैंने उसको कबूल किया है खुदा के सामने और आज आपके सामने भी कर रहा हूँ और एक दिन पूरी दुनिया के सामने भी करूँगा इंशाअल्लाह। वो चेहरे पे मोहब्बत की मासूमियत लिए नजरें झुकाए रवानी से बोलता जा रहा था और बहन उसको देखती जा रही थी। वो भी तुमसे ऐसी मोहब्बत करती है जैसे तुम करते हो। वो? उसने बहन की इस बात पे अपना सर उठाया, आंखों में हैरत उतरी और एक बार फिर मुस्कुराहट आई। आप ही ज़रूरी तो नहीं जिससे हम मोहब्बत करें बदले में वो भी हमसे मोहब्बत करे। उसने उसी मुस्कुराहट से बहन की तरफ देखते हुए कहा, मतलब क्या है वजी, वो तुमसे मोहब्बत नहीं करती? आप ही, उसको तो पता भी नहीं है कि मैं उससे। ये कहकर वो आगे कुछ बोल नहीं सका। मतलब उस लड़की को पता ही नहीं जिसके लिए आप बर्बाद हुए जा रहे हो, उसको पता ही नहीं पांच बहनों का अकलौता भाई उसकी मोहब्बत में अपनी बहनों से बात करना भूल गया है। उसको पता ही नहीं माँ बाप का अकलौता बेटा उसकी मोहब्बत में अब उनके पास बैठने के बजाय अपने कमरे में बैठता है। उसको इस बात का भी नहीं पता कि उसकी मोहब्बत में वजदान शाह ने खुद की बर्बादी का पहला कदम उठा लिया है, वो सिगरेट पीने लगा है। बहन उसको गौर से देखते हुए बस बोलती चली कि उसको एक रंज था, उसका भाई एक लड़की की मोहब्बत में सब कुछ कैसे भूल सकता है। ठीक है वो माँ बाप को भूल गया, ठीक है वो बहनों को भूल गया, मगर वो अपना आप कैसे भूल सकता है। बहन की इन बातों ने उसको अंदर से झिझोड़ा। उसके अंदर दर्द की एक लहर उठी। वो जैसे बैठा था वैसे ही पीछे हुआ। उसका सर बेड के साथ लगा और एक जोरदार आवाज आई। पीछे होते ही उसकी आंखें बंद हुई। वो ऐसा खुदगर्ज कैसे हो सकता है? एक लड़की की मोहब्बत में वो दूसरे रिश्ते कैसे छोड़ सकता है? वजी, वो जल्दी से उधर से उठी, उसको अपने दिल से लगाया जो बिल्कुल बेहाल सा पीछे हुआ। आपी, मैं अब शायद जी ना सकूं उसके बगैर। बहन के दिल के साथ लगे हुए उसने एक दर्द से कहा, वो दर्द जो बहन के अंदर तक उतरा। वजी, तुम परेशान ना हो, मैं बस इतना कह रही हूँ उस लड़की को भी पता होना चाहिए ना कि तुम उससे इस कदर मोहब्बत करते हो। भाई का माथा चूमते वो एक बार फिर बोली, ज़रूरी नहीं है आप ही उसको पता हो, मैंने उससे पाक मोहब्बत की है और मोहब्बत की पाकीज़गी में ऐसी कोई शर्त नहीं है जिससे आप मोहब्बत करो उसको पता हो। अगर अल्लाह ने मेरे दिल में उसके लिए ऐसे जज्बात डाले हैं तो उसके दिल में भी मेरे लिए कुछ तो डालेंगे। वो भी तो कुछ सोचेगी, उसको भी तो महसूस होगा किसी कोने में एक लड़का उसको दिन रात दुआओं में मांगता है, उसको भी तो मेरी तड़प महसूस होगी। मैं इंतज़ार करूँगा आप भी।
मैं उसकी मोहब्बत का उसको बताए बगैर इंतज़ार करूँगा। अगर मुझे पूरी ज़िंदगी भी इंतज़ार करना पड़ा तो मैं करूँगा। उसके बाद अब ये दिल किसी के लिए नहीं धड़क सकता, ये आंखें किसी के लिए अश्क बहा सकती, ये हाथ अब किसी और लड़की को मांगने के लिए नहीं उठ सकते। वजदान इंतज़ार करेगा अपनी मलका की मोहब्बत का। मैं दुआ करूँगी वजी वो तुम्हें मिल जाए, खुदा उसको तुम्हारे नसीब में लिख ले। फातिमा ने एक बार फिर उसका माथा चूमा और वहां से उठने लगी। आज फिर से वो किसी अलग वजदान को देख रही थी। आमीन। उसके लबों पे आमीन आया और फिर से वो टेक लगाए पीछे हो गया। अब वो उसकी याद में सिगरेट नहीं पीता था बल्कि मुस्कुरा दिया करता था और अब वो अक्सर मुस्कुराता था। आज वो पूरी रात सो नहीं सकी। इस बात का उसको भी नहीं पता था वो सो क्यों नहीं रही, उसको नींद क्यों नहीं आ रही, वो क्यों सोच रही है उस शख्स को इतना, वो क्यों उसके जहन से नहीं हट रहा, आखिर क्यों? अल्लाह जी प्लीज़ मुझसे खफा ना होइएगा, मैं जानबूझ के नहीं सोच रही उनको, बस पता नहीं क्यों वो खुद ही आ रहे हैं मेरे जहन में। मैं नहीं चाहती उनको सोचना, फिर भी पता नहीं क्यों वो मेरे ख्यालों में सवार होते हैं। अल्लाह जी प्लीज़ आप मुझसे खफा ना होना। अब की बार वो उठ के बैठी थी और खिड़की से बाहर देख के दुआ मांगने लगी। उसको लगता था खुले आसमान के नीचे अल्लाह पाक जल्दी दुआ सुनते हैं। मैं क्यों सोच रही हूँ एक नामहरम को इतना, आखिर क्यों? उसने वही खिड़की के पास खड़े आंखें बंद की और खुद को मलामत करके कहने लगी, या अल्लाह मैं नहीं सोचना चाहती एक नामहरम को जिसने जिससे तूने सोचने से मना फरमाया है। मैं ऐसे कैसे कर सकती हूँ, मैं आपको नाराज़ कैसे कर सकती हूँ, मैं अपने जहन में एक नामहरम को कैसे ला सकती हूँ। मैं ऐसी नहीं हूँ खुदाया जो तुम्हारे हुक्म की पासदारी ना कर सकूँ, मुझे माफ़ कर मेरे मालिक। उसने खिड़की पे हाथ रखा और बेजान सी उसका सहारा लिए आगे चलती गई। उसने तहज्जुद के लिए वज़ू बनाया और इतने में मस्जिदों से आवाज़ें बुलंद होने लगी, सहरी करने वालों उठो, सहरी का वक्त हो गया है। पठानों से ज़्यादा पागल भी कोई कौम हो सकती है? हानिया ने मुदस्सिर की तरफ मुंह बनाते हुए कहा। मुदस्सिर के बहाने वो ज़रमीना पे अपने दिल की भड़ास निकालना चाहती थी। कब से सर कमर की क्लास में बैठे हुए पठानों की शान में उसके दिल में जो आ रहा था बोले जा रही थी। हानिया जी आपको क्या पता है हम पठानों का, हमारे बारे में तो तारीख लगी लगी है। चूँकि मुदस्सिर भी पठान था तो वो किधर पीछे रह सकता था। वो उसकी हर बात का जवाब दे रहा था, जबकि ज़रमीना चुप बैठी बस सुने जा रही थी। जी जी मैं जानती हूँ पठानों को, वो फेसबुक पे आप पठानों की शान में तारीफ आप नहीं सुनते होते मिस्टर मुदस्सिर। हानिया ने हंसते हुए तंजिया से अंदाज में कहा, मोहतरमा आपने पठानों के बारे में सुना ही क्या है? आपने दुनिया के अजीम जंगजू मुगल अकबर का वो कौल नहीं सुना? एक पठान को दोस्ती करके तो हराया जा सकता है मगर दुश्मनी करके कभी नहीं हराया जा सकता।
यकीनन आपने नहीं सुना होगा, तभी तो आप हम पठानों से दुश्मनी कर बैठी हैं। मुदस्सिर ने शरारती से अंदाज में ज़रमीना की तरफ देखते हुए हानिया को कहा, जो ऐसे जाहिर कर रही थी जैसे उसको कोई दिलचस्पी नहीं है पठानों के कसीदे सुनने में। हानिया साहिबा, ये बहुत है या मैं आपको महमूद गजनवी, सिकंदर आजम और इंडिया के बहुत सारे जर्नैलों के भी कौल सुनाऊं, जिन्होंने पठानों के बारे में अपने कलम से खूबसूरत और कीमती अल्फाज लिखे। अब मुदस्सिर उसकी तरफ देख के तंजिया से अंदाज में कहने लगा, हमें कोई शौक नहीं है आपके किस्से सुनने का। उसने मुंह बनाते हुए कहा और आगे मुड़ गई। वैसे भी उसको सिर्फ बोलना पसंद था, सुनने में तो वो अपनी तौहीन समझती थी। जब अगला बंदा बोलता तो वो मुंह बना के दूसरी तरफ मुड़ जाती। बेचारी के पास बोलने को कुछ बचा ही नहीं है, फिजा ने मुस्कुराते हुए ज़रमीना के कान में कहा। वैसे पठान तो आप भी है ना, आपको बोलते हुए मौत पड़ी है उस हानिया के सामने। फिजा ने ज़रमीना की तरफ देखा और गुस्से से बोली, जो हानिया की किसी बात में कोई दिलचस्पी नहीं लेती थी। बाबा जान हमेशा एक बात करते हैं फिजा, दोस्ती और दुश्मनी हमेशा ख़ानदानी बंदे से करना। दोस्ती तो वो तुमसे ख़ानदानी तरीके से करेगा एक ख़ानदानी बंदा, और अगर वो तुमसे दुश्मनी भी करेगा तो भी ख़ानदानी तरीके से करेगा। कम नस्ल से ना दोस्ती अच्छी ना दुश्मनी। ये नहीं कि मैं उसकी बातों को समझती नहीं या जवाब नहीं दे सकती, बस मैं उसको इस काबिल नहीं समझती कि मैं उसके साथ बोलूँ। उसने इस कदर पुरएतमाद तरीके से जवाब दिया कि फिजा मुस्कुराते हुए रह गई। शुक्र है भाई, हम आपके दोस्त हैं। जी, आज शुक्राने के दो नफल पढ़िएगा। ज़रमीना ने शोखे से अंदाज में उसकी तरफ देखते हुए कहा। हाँ, मर जाओ तुम जरी। फिजा ने मुंह बनाया और दूसरी तरफ मुड़ गई। अगर मैं मर गई तो मेरे वो कवारे रह जाएंगे ना। ज़रमीना ने मसनूई सी उदासी के साथ फिजा को देखते हुए कहा। आपके वो कौन है आपके वो? मुझे तो कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे। फिजा ने इधर उधर क्लास की तरफ देखते हुए कहा। कभी तो होंगे ना। हाँ, जब होंगे तब हम आपको जीने की दुआ देंगे। हाँ, बहुत एहसान है आपका। अब चुप करके सर को सुनो, आज वो भी कुछ फरमा रहे हैं। इश्क में मरने वालों को कब जीने की दुआ लगती है। वो आज फिर अपने उसी अंदाज में भागता हुआ आया था। ब्लैक जीन्स के ऊपर उसने ग्रे रंग की जैकेट पहन रखी थी। वो ज़्यादातर जैकेट ही में नजर आता था। उसको और लोगों की निस्बत ठंड कुछ ज़्यादा ही लगती थी, इसलिए वो हमेशा जैकेट पहनता था। जब तक गर्मी अपने उरूज को ना पहुंचे वो जैकेट नहीं उतारता था। मोबाइल हमेशा उसके हाथ में रहता और चाय, चाय का तो वो दीवाना था। हर पाँच मिनट बाद उसको चाय की तलब होती थी। जो कि वो सबके साथ इतना प्यार करता था तो सब उसका ख्याल रखा करते थे। एक लड़का जो उधर काम करता था क्लास के दौरान भी आता और उसका खाली कप हुआ कप ले जाता और दोबारा चाय के साथ भरा हुआ ले आता और वो मुस्कुरा के उसको शुक्रिया कहता और कप ले लेता। वो हमेशा सबकी इज्जत करता था। वो लोगों की इज्जत उनका ओहदा देख के नहीं करता था, बल्कि उनका अखलाक उसको हमेशा मुतासिर करता था। उसको अपनी तरह ज़िंदगी से भरपूर लोग बहुत पसंद थे। हमेशा शायरी की महफिल में बैठा हुआ सबको वही नजर आता। वो लोगों में खुद को मनवाना जानता था, कभी अपने कलाम से और कभी दूसरों को दाद दे के।
वो हमेशा सबके साथ मुस्कुरा के बात करता, अगले की बात पे ऊंचा ऊंचा हंसता, उनको प्यार से कमर पे मार भी देता और कभी उंगली के इशारे से हंसते हुए उनको सहराता। आज वो जिस अंदाज में क्लास में आया था, सबको वो पहले दिन वाला वजदान लग रहा था। उसने अपनी मोहब्बत को अपनी कमज़ोरी बनाने के बजाय उसको अपनी ताकत बना दिया था। मोहब्बत अगर हमारी कमज़ोरी बन जाए तो वो जहर से भी ज़्यादा ख़तरनाक होती है जो हमें आहिस्ता आहिस्ता अंदर से ख़त्म करता है। ज़रमीना ने उसको देखते ही नज़रें झुका ली। वो नहीं चाहती थी वो उसको देखे और वो शख्स उसके ख्यालों में आए। उसकी डायरी में अब उसका नाम भी नहीं आना चाहिए। अगर वो उसको देखेगी नहीं तो वो उसके ख्यालों में भी नहीं आएगा। वो और फिज़ा आज सेकंड रो की पहली दो कुर्सियों पे बैठी थी। साथ वाली रो की एक कुर्सी खाली थी। उसने आते ही प्रेजेंटेशन लेनी स्टार्ट कर ली। आज हानिया के साथ और भी दो तीन बच्चों की बारी थी। वो जब भी प्रेजेंटेशन लेता तो सामने पड़ी किसी भी खाली कुर्सी पे बैठ जाता। हानिया, आइए आप स्टार्ट लें। उसने हानिया की तरफ इशारा करते हुए कहा। हानिया के तो जैसे वारे न्यारे हो गए। आज वो दूसरे दिनों की निस्बत ज़्यादा तैयार हो के आई थी। उसको पता था वो प्रेजेंटेशन के दौरान स्टूडेंट्स को ही देखता है तो वो कैसे ये कीमती मौका ज़ाया कर सकती थी। वजदान उसको इतना वक्त देखे और वो तैयार भी ना होके आए। जैसे ही हानिया सामने आई, वो ज़रमीना के फासले पे खाली पड़ी कुर्सी पे बैठ गया। आज उसके पास बैठना ज़रूरी था। हानिया ने जलते हुए दिल के साथ उसको ज़रमीना के साथ वाली कुर्सी पे देख के खुद कलामी की। हानिया, आप स्टार्ट ले। उसने हानिया को चुप खड़ा देखते हुए कहा। अब क्या खाक स्टार्ट लूंगी मैं? दिल में जलने वाली हानिया ने उसको मुस्कुराते हुए देखा और बस इतना कहा, ओके सर, और अपने टॉपिक पे बोलना शुरू हुई। वो जो बज़ाहिर उसको देख रहा था, मगर उसका दिल साथ बैठने वाली लड़की के लिए धड़क रहा था। कितनी पाकीज़ा है ये, कितना सुकून है इसकी कुर्बत पे। उसने ज़रमीना का साथ महसूस करते हुए अपने दिल में कहा, या अल्लाह, इस लड़की को मेरे नसीब में लिख दे। जब ये मेरे नसीब में आ गई, मैं इसके सिवा और कुछ नहीं मांगूंगा। उसने वहां बैठे बैठे खुदा से उस लड़की को मांगा जिसकी पाकीज़ी उसको सुकून बख्श रही थी और हानिया सामने खड़ी बोले जा रही थी। अम्मा, आज सारी अफ्तारी मैं बनाऊंगी, आपने कुछ नहीं करना आज। आज मेरी अम्मा बस आराम करेगी। उसने किचन में खड़े होते हुए कहा, नहीं जरी, इतना काम होता है, तुम कैसे इतनी अफ्तारी बनाओगी? मैं तुम्हारे साथ मिलके बना लूंगी ना बच्चे। नहीं ना अम्मा, मैं खुद बनाऊंगी। उसने बच्चों की तरह जिद करते हुए माँ को कहा, जो उसके पास खड़ी प्याज काट रही थी। लेकिन जरी, इतना सब कुछ बनेगा, बाबा जान के लिए अलग बनेगा, तुम कैसे बनाओगी इतना सब? उन्होंने फिक्रमंद से अंदाज में पूछा। वो जरी को इतना किचन में काम नहीं करने देती थी। जरी उनकी अकलौती बेटी थी और थी भी कमज़ोर सी, मगर वो भी अपने एक, एक अच्छी बेटी होने का वक्तन फ़वक्तन सबूत देती थी।
उसकी यही ख्वाहिश होती थी, जो काम वो कर सकती है वो काम उसकी माँ को ना करना पड़े। वो खुद गर्म आग के पास खड़ी हो, उसकी माँ ना हो। बर्तन धोते उसके हाथ ख़राब हो, उसकी माँ के ना हो। वो हमेशा सोचती थी कैसी होती है वो लड़कियाँ जो अपनी माँ को काम करता देखती रहती है और ख़ुद आराम से सोफे पे बैठी होती है। उन बेटियों को अपनी माँ पे तरस भी नहीं आता जो पूरा दिन कभी एक के आगे खड़ी होती है और कभी दूसरे की फरमाइश पूरी करती है। एक माँ बेटी क्यों मांगती है, किस दिन के लिए मांगती है कि वो जब बड़ी हो तो अपनी माँ को ये कहकर बर्तन धोने से मना कर दे, नहीं अम्मा मेरे हाथ ख़राब होते हैं। क्या ऐसी होती है बेटियाँ? ज़री बच्चे थक गई ना, मुझे बुला लेना। अच्छा, और ये सब जो तुम बनाओगी मैं काट के रख देती हूँ, फिर तुम साथ साथ बना लेना। उन्होंने प्याज, आलू और बाकी सब्जी उठाई जो उसने बनानी थी और उसको काटने के लिए दादों के पास बैठ गई और वो मुस्कुराते हुए माँ को देखती रह गई। ऐसी होती है माएँ, मेरी माँ जैसी। भाईजान आज पकोड़े मैंने बनाए हैं, खदीजा ने बड़े फ़ख्र से भाई को दस्तरखान पे बैठ के कहा। अरे वाह, आज तो पकोड़े मेरी गुड़िया ने बनाए हैं। अम्मी आज मैं अफ्तारी में बस पकोड़े ही खाऊंगा, उसने मुस्कुराते हुए माँ को देख के कहा। लेकिन भाईजान मैंने पकोड़े बस आप ही के लिए बनाए हैं, बाकी सब के लिए ज़ैनब आप ही ने बनाया है, आप मेरे वाले ही बने हुए खाना। उसने खुशी से भाई को बताया जो प्लेट में से पकोड़े उठा के देख रहा था। जी गुड़िया, आपके वाले ही बने हुए खाऊंगा, ज़ैनब आप ही वाले तो खाने लायक किधर होंगे। शुक्र है मेरी गुड़िया ने मेरे लिए बना दिए थे पकोड़े, वरना आज अफ्तारी बगैर पकोड़ों के ही करनी पड़ती। वो मुस्कुराता हुआ ज़ैनब की तरफ देख के बोल रहा था जो कब से उसको घूरे जा रही थी। खदीजा अब से आपने भाईजान के लिए रोज़ पकोड़े बनाने हैं, क्योंकि पकोड़े तो मैं ही बनाऊंगी रोज़, ये ना हो फिर इनको बगैर पकोड़ों के ही अफ्तारी करनी पड़े। उसने मुंह बना के खदीजा की तरफ देखते हुए कहा। पास बैठा वजदान मुस्कुराते हुए सुनता रहा। वो अपनी बहनों की रौनक था, उनके पास बैठता तो वो अपने हर दुख भूल जाती, वो मुस्कुराता तो उसके साथ मुस्कुराती। चुप चुप, सायरन हो रहा है, खदीजा ने खुशी से कहा और सब दुआ के लिए हाथ उठाने लगे। जैसे ही उसने दुआ के लिए हाथ उठाए, आंखें बंद की तो एकदम उसकी आंखों में उस लड़की का सरापा घूमा। उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आई। मलका मेरी ज़िंदगी पे तो कब्जा कर लिया, अब दुआओं पे भी काबिज होना चाहती हो, उसने मुस्कुराते हुए दिल में कहा। उस वक्त सब आंखें बंद किए दुआ मांग रहे थे, कोई उसकी मुस्कुराहट नहीं देख रहा था जो आंखें बंद किए मुसलसल मुस्कुराए जा रहा था। या अल्लाह मेरी मलका को मेरा नसीब बना दे। उसने कोई दस दफ़ा बस सिर्फ एक ही दुआ मांगी। जब भी वो उसको दुआ में मांगता था उसके दिल में एक अजीब सा सुकून उतरता था।